Welcome back दोस्तों, एक बार फिर से आपके अपने चैनल GURBINDER HOME पर। दोस्तों आज का जो घर आप देखने जा रहे हो रेजिडेंशियल के साथ साथ वो एक कमर्शियल प्रॉपर्टी भी इसे कह सकता हूँ। कहने का मतलब ये है कि अगर आप रेजिडेंशियल ऑप्शन देख रहे हैं तो भी ओके, अगर आप इन्वेस्टमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से भी कोई चीज़ लेना चाहते हैं तो भी ये ऑप्शन आपके लिए वाकई काफ़ी शानदार रहेगी, क्योंकि घर जो आपको आज मिलने वाला है वो बिल्कुल Fully Furnished होने वाला है, जहाँ पर हर चीज़ आपको मिल जाएगी। और लोकेशन ऐसी जहाँ पर मार्केट, स्कूल, कॉलेज, हॉस्पिटल, मस्जिद, गुरुद्वारा साहब, मंदिर, हर चीज़ आपके डोर स्टेप पे होगी। तो कहने का मतलब ये है कि आप वॉकिंग डिस्टेंस से ही आप ऑलमोस्ट हर लोकेशन को आप कवर कर सकते हैं। और बस स्टैंड आपका बिल्कुल पास रहेगा, रेलवे स्टेशन आपका जो है वो बिल्कुल पास रहेगा। तो सीधा बढ़ते हैं घर की तरफ और शुरू करते हैं आज के घर का सफ़र। तो दोस्तों यहाँ से जो है हमारे घर का सफ़र शुरू हो जाता है। स्टेयर्स आपको साइड में आपको नज़र आ रही है, खिड़की बाहर की तरफ आपको नज़र आएगी। ग्रेनाइट आपकी स्टेयर्स के ऊपर पूरा आपको मिल जाएगा और जो रेलिंग है आपकी वो आपकी स्टेनलेस स्टील की आपको यहाँ पर मिल जाती है। एक इसके साथ ही आपकी जो है यहाँ पर मेन एंट्रेंस डोर जो कि आपको वुडन और वायर मैश के साथ मिलने वाला है। 900 स्क्वायर फीट के अंदर हमारा घर आज आपको मिलने वाला है, आज का घर रहेगा और 100 गज भी हम इसके कह सकते हैं। और ओपन करते हैं, इसके साथ ही हमारा जो आता है फ्लश डोर जो कि हमारा मेन एंट्रेंस डोर रहने वाला है। तो चॉकलेट ब्राउन कलर यहाँ पर मिलता है, तो अच्छी डिज़ाइन के साथ आपको यहाँ पर घर का जो मेन एंट्रेंस डोर है वो मिल जाता है यहाँ पर। और चलिए चलते हैं अंदर की तरफ और देखते हैं। और जैसे हम अंदर की तरफ आते हैं तो यहाँ पर हमारे पास बेहद शानदार ड्राइंग और डाइनिंग एरिया हमें यहाँ पर मिल जाता है। काफ़ी अच्छी स्पेस है और काफ़ी अच्छे तरीके से इसको डिज़ाइन किया गया है, ये खास चीज़ है। आप देख लीजिए कि आपकी जो लेंथ और विड्थ है वो काफ़ी अच्छे तरीके से डिज़ाइन यहाँ पर की है। प्रॉपर आपका 4 सीटर यहाँ पर हमने Dining Table लगाया, उसके अलावा हमने जो है 5 सीटर आपकी जो है आ, Sofa सेट लगाया है। तो मतलब कि जो लेंथ और विड्थ है वो आपकी 16 फीट बाय 13 फीट की है। तो अगर ये 13 की जगह 10 भी होती तो भी काफ़ी थी, लेकिन 13 का मतलब ये हो गया तो वो स्पेस है वो काफ़ी अच्छी रहेगी। और अगर हमारा ड्राइंग और डाइनिंग एरिया अगर बड़ा होता है तो वहाँ पर जो वेंटिलेशन है तो एयर फ्लो होता है वो काफ़ी अच्छा रहता है। और इजीली आपके सामने कॉर्नर हमने जो है Sofa सेट यहाँ पर लगाया 5 सीटर और सेंटर टेबल के साथ लगाया। और इसके साथ अगर आप देखते हैं तो चारों तरफ आपके पास जगह जो है वो काफ़ी अच्छी रहेगी। और उसके साथ एक खूबसूरत सा वॉलपेपर जो कि एक थ्री डी डिज़ाइन है, देखने में ऐसा लगता है कि वॉल जो है आपकी बिल्कुल ब्रिक्स के साथ बनी हुई है। और लैंप्स आपको एज it is यहाँ पर मिलने वाले हैं। बता दूँ दोबारा से कि घर जो आपका है ये फुली फर्निश आपको मिलने वाला है। तो जैसे आप सामान यहाँ पर देख रहे हो तो तकरीबन आपको सारा कुछ ऐसे ही मिलता है। और आप ये देख लीजिए कि आपका जो Dining Table है 4 सीटर है, यहाँ पर कुशन वाला एक अच्छी चीज़ यहाँ पर लगाई हुई है। मैं बता दूँ थोड़ा सा फ़र्क जो होगा आपके इसके अंदर होगा, क्योंकि यहाँ पर जैसे वाइट कलर है तो वाइट कलर को मेंटेन करना बड़ा मुश्किल सा होता है। तो यूजली जो हम चीज़ घर पे मेंटेन कर सकते हैं इजीली, तो कुछ वैसा फर्नीचर हम आपको प्रोवाइड कराएंगे ताकि आपको मेंटेन भी करना ईजी रहे और जिसकी लाइफ भी ज़्यादा चलती हो।
तो दोस्तों काफ़ी अच्छी स्पेस हमारे ड्राइंग और डाइनिंग एरिया के अंदर, जहाँ पर सीलिंग पर भी आपको एक अच्छा काम मिलेगा। बिल्कुल थीम लाइट मिलती है, कंसील लैंप्स आपको मिलते हैं, फैंस आपको लगे लगाए मिलने वाले हैं। यहाँ पर पर्दे आपको यहाँ पर हम तकरीबन लगा कर देंगे। तो स्पेस और जितना हम यूटिलाइज़ करना चाहते हैं इस जगह को वो पूरा हम यूज़ कर सकते हैं। और ठीक सामने देखिए खिड़की, काफ़ी बड़ी खिड़की है। तो एक अच्छी स्पेस का मतलब ही ये होता है कि अगर वेंटिलेशन के लिए आपके पास खिड़कियाँ हों ज़्यादा तो अच्छी स्पेस हमें मिल जाती है। और दोस्तों यहाँ पर ना हमने एक ये टेबल थोड़ा सा रखा हुआ है, स्पेस हमारे पास काफ़ी अच्छी थी। तो अगर आपको लगता है कि हमें घर के अंदर पूजा रूम या पूजा स्पेस की ज़रूरत है तो वो आप यहाँ पर डिज़ाइन कर सकते हैं। अगर आप कहेंगे तो वो हम भी आपको डिज़ाइन करके दे देंगे। और इस टेबल को हम चाहे तो किचन में रख लें या फिर यहाँ पर आप अगर अपना इन्वर्टर सेटअप अपना रखना चाहते हैं तो वो आप रख सकते हैं। तो लाजवाब स्पेस के साथ एक अच्छा मैनेजमेंट, एक अच्छा आर्किटेक्ट डिज़ाइन जिसे कहते हैं एग्जैक्टली वो हमें यहाँ पर मिल जाता है। तो थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं ड्राइंग और डाइनिंग से, ठीक यहाँ पर हमारी किचन आ जाती है जो कि एल शेप के अंदर हमें मिलने वाली है और बिल्कुल एक अच्छे कॉन्सेप्ट के साथ आपको मिल जाती है किचन यहाँ पर। तो किचन में जो कॉन्सेप्ट है वो आपको काफ़ी अच्छा मिल जाता है। आपका काउंटर है वो ग्रेनाइट का रहने वाला है, प्रॉपर एक खिड़की, कैबिनेट्स आपको पूरे मिलते हैं। और आप देखेंगे तो एक सनमाइका का काफ़ी अच्छा डिज़ाइन हमें मिलेगा ग्लॉसी के अंदर, शायद स्क्रीन पे इतना अच्छे से नज़र ना आए। और हैंडल्स आपके बिल्कुल प्रीमियम क्वालिटी के रहने वाले हैं। डबल लैमिनेटेड प्लाई हमें यहाँ पर मिल जाती है। ओपन करते ही हमारे पास जो है काफ़ी अच्छी स्पेस के साथ कैबिनेट्स हमें मिल जाते हैं। तो ईजिली जहाँ पर हमने ये सामान रखा है, यहाँ पर आप जितना मर्जी सामान रखें, आपके सारे जार्स अंदर आने वाले हैं, कोई भी चीज़ बाहर नहीं रहेगी। यहाँ पर स्पेस का जो पूरा यूटिलाइजेशन है वो यहाँ पर आपको मिलेगा, मैक्सिमम स्टोरेज। और chimney आपको हम यहाँ पर लगा के देंगे, जिसका आउटलेट भी जो ऊपर पाइप है कई बार ख़राब लगती है तो हमने इसको भी पूरा कवर कर दिया किचन के ही डिज़ाइन के अंदर। इसके साथ अगेन इस तरफ फिर से हमारे पास जो है स्पेस काफ़ी अच्छी मिल जाती है। तो ईजिली मैक्सिमम स्टोरेज है जो आपकी वो यहीं पर हो जाएगी, इसके ज़्यादा आपको करने की कोई ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। और अगर आप ये टाइल्स की तरफ ध्यान से देखें तो ये बड़ा अच्छा सा काम लगता है, जैसे कोई नक्काशी की होती है, एक अलग ही लुक्स के साथ आपको यहाँ पर टाइल्स यहाँ पर मिलती हैं जो बिल्कुल सामने लगाई हुई हैं। लुक्स अच्छी हैं, एक प्रीमियमनेस की जो बात होती है वो यहाँ पर मिलती है और क्वालिटी काफ़ी अच्छी आपको मिलने वाली है। यहाँ पर प्रॉपर आपका एल शेप के अंदर आपको किचन यहाँ मिल जाती है, ट्रिपल टैप्स आपको मिलेंगे, प्लस इसके साथ आपका जो है खिड़की आपको मिल जाएगी ताकि लाइट आती रहे वेट एरिया के अंदर। और यहाँ पर Ro भी हम आपको लगा कर दे रहे हैं, जिसको हमने कवर किया कैबिनेट के अंदर। और यहाँ पर आपकी जो स्पेस है खाली, इसको आप जैसे यूज़ करना चाहते हैं वैसे आप कीजिए। माइक्रोवेव की स्पेस आपको पूरी यहाँ पर लगी लगाई मिल जाएगी। इसके अलावा जो है आपके जितने भी ड्रॉर्स यहाँ पर रहने वाले हैं, आपको एक स्ट्रॉन्ग मटेरियल यहाँ पर मिलेगा और एक अच्छी चीज़ जिसे कहते हैं क्वालिटी, वो वाली चीज़ वो आपको यहाँ पर पूरी मिलने वाली है।
और देखेंगे ड्रॉर्स आपको बड़े-बड़े मिलेंगे। तो दोस्तों इसमें हमारे पास ना दो ऑप्शन है कि अगर तो आपको लगता है कि हमने रेडी लेना है तो आपको वो भी ऑप्शन मिल जाएगी। अगर आपको लगता है कि हमने 2-3 महीने तक हम वेट कर सकते हैं और हमारे हिसाब से थोड़ा सा डिज़ाइन कर दीजिए, वो भी आपका हो सकता है। तो दोनों ऑप्शन यहाँ पर अवेलेबल रहेंगी आपके लिए। और एक अच्छे बजट के अंदर आपको चीज़ मिल जाती है जो कि बहुत रेयर होता है। बिल्कुल हाईवे के ऊपर आपको चीज़ मिल जाती है, वो सबसे बड़ी चीज़ है कि हमारा घर जो वो हाईवे के ऊपर है। कोई घर से निकल कर हम हाईवे तक पहुंचने में ज़्यादा मशक्क़त नहीं करनी पड़ती। वॉकिंग डिस्टेंस पे आपका बस स्टैंड आ जाता है और वॉकिंग डिस्टेंस पे ही आपका मंदिर, मस्जिद, गुरुद्वारा साहब, हॉस्पिटल, स्कूल्स, कॉलेजेस तक आपके यहाँ पर बिल्कुल पास में आपको मिल जाते हैं। एक प्रॉपर मार्केट आपको यहाँ पास में मिल जाती है। और यहाँ से हमारा फर्स्ट बेडरूम का सफ़र जो शुरू होता है, एक अच्छा डिसेंट साइज़ मैं इसको कहूँगा, बिल्कुल तेरह बाई दस का साइज़ हमें यहाँ पर मिल जाता है। बेड आपको लगे लगाए हम देंगे और इसके साथ सीलिंग पर Fan आपको हम देंगे, लैंप्स आपको हम लगे लगाए देंगे। एक वॉलपेपर जो है वो कॉम्प्लीमेंट्री होगा और आपके हिसाब से ही एक वॉलपेपर यहाँ पर मिलने वाला आपको। आपको लगता है कि कलर कोई और चाहिए या फिर इंटीरियर के अंदर जो पेंटिंग है वो आपको अलग तरीके से चाहिए तो वो सारा कुछ यहाँ पर हो जाएगा। वार्डरोब्स आपको एक अच्छे डिज़ाइन के साथ मिलेंगे, जहाँ पर ड्रेसिंग आपको सामने की तरफ मिल जाता है, बिल्कुल ड्रॉर्स के साथ मिलेगा। एक अच्छी स्टोरेज के साथ आपको पूरी चीज़ मिलती है। मतलब कि ऐसा नहीं है कि अगर बजट में चीज़ आपको मिल रही है तो वहाँ पे कोई कटौती होगी, वो नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं होता। आपको चीज़ जो मिलती है यहाँ पर पूरी और प्रॉपर मिलती है। और यहाँ से अगर मैं बात करूँ आईटी पार्क Mohali की, वो सिर्फ 5-7 मिनट का ही डिस्टेंस रहेगा आपका। और इसके अलावा अगर आप एयरपोर्ट की बात करें तो वो आपका यहाँ से तकरीबन 15 मिनट का रास्ता रहेगा। और रेलवे स्टेशन जो रहता है Greater Mohali खरड़ का, वो भी बिल्कुल पास में आपको मिल जाता है। और हाईवे के ऊपर रहने से कोई भी चीज़ आपसे दूर होती नहीं है कभी। और यहाँ आप देखेंगे प्लाई का जो साइज़ है वो कितना अच्छा है। तो चीज़ें आपको जो मिलने वाली हैं पूरी और प्रॉपर यहाँ पर मिलने वाली हैं। एक अच्छे डिज़ाइन और अच्छे साइज़ के साथ ही आपको चीज़ें यहाँ पर मिलती हैं, ताकि आप अगर जब एक बार घर हम लेते हैं तो उसको बार बार कुछ रेनोवेट करना या वो उसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और देखेंगे आप स्पेस कितनी अच्छी है आपके बेड के दोनों या तीनों तरफ। आप इजीली यहाँ से वहाँ वॉक करें तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। और ठीक यहाँ पर हमारा वॉशरूम जो कि अटैच रहने वाला है, अगेन आपका फ्लश डोर यहाँ पर आपको मिलेगा। और ठीक यहाँ पर वॉशरूम आपको पूरा प्रॉपर मिलता है। प्रॉपर आपको सिंक और Gyser दोस्तों आपको लगा लगाया यहाँ पर मिलने वाला है। एक अच्छे डिज़ाइन के साथ टैप्स आपको मिलेंगे। मैं ये बता देता हूँ आपको कि यहाँ पर टैप्स में कोई जैगुआर ब्रांड नहीं मिलेगा, लेकिन आपको एक अच्छी क्वालिटी या फिर एक वारंटी वाली चीज़ें मिलेंगी। तो कहने का मतलब ये है कि आप सेब चाहे कश्मीर का खाओ या हिमाचल का खाओ तो वो पौष्टिक ही रहेगा। ज़रूरी नहीं है कि वहाँ पे अंबानी और अडानी के स्टैंप होनी ज़रूरी है। तो मतलब कि जो चीज़ होगी वो अच्छी हेल्दी और एक अच्छी ड्यूरेबल रहने वाली है आपकी। एक अच्छे डिज़ाइन के साथ आपका वॉशरूम।
और सबसे अच्छी चीज़ होती है कि जब आपके घर को डिज़ाइन करते हैं वहाँ पर जो लाइट है उसका वेंटिलेशन का पूरा ध्यान रखो। आप देखेंगे दरवाज़ों के ऊपर आपके जो है रोशनदान रखे हुए हैं आज भी, तो इनकी बड़ी ज़रूरत होती है कई बार। और ठीक आप बाहर की तरफ आएँ तो यहाँ पर हमारे पास जो आएगा आपका वॉशिंग एरिया आ जाएगा, जो कि काफ़ी अच्छा रहेगा। और ओपन टू स्काई जो है यहाँ पर स्पेस आपको काफ़ी अच्छी मिलेगी। ईज़िली आप अपनी फ्रंट लोडिंग मशीन रखें और वॉशिंग और क्लोथिंग दोनों यहाँ पर कर सकते हैं। आपके टैप्स और पावर पॉइंट दोनों प्रोविज़न आपको मिलेगी। तो दोस्तों अगर आप जम्मू से चंडीगढ़ की तरफ आते हैं तो आपका बिल्कुल रास्ते के अंदर आता है। और यहाँ से चंडीगढ़ से अगर आप अमृतसर, जलंधर, लुधियाना किसी भी लोकेशन पर जाते हैं तो आपका बिल्कुल रास्ते के अंदर आपका आता है Greater Mohali खरड़, इसका एरिया आपको पड़ जाएगा। और यहाँ पर जो रेंटल इनकम है वो बहुत अच्छी आपको मिल जाती है अगर आपकी इन्वेस्टमेंट की पॉइंट है के हिसाब से अगर आप देखना चाहते हैं तो। हर चीज़ है यहाँ पर जो हमें चाहिए होती है वो चीज़ हमें सारी यहाँ पर मिल जाती है। मान लीजिए अगर आप दिल्ली से मनाली की तरफ जाना चाहते हैं, दिल्ली से जम्मू की तरफ जाना चाहते हैं, तो भी आप यहाँ से गुजरेंगे तो ये आपका रास्ते के अंदर ही आएगा। और डिज़ाइन करते हुए इस चीज़ का पूरा ध्यान रखा गया है कि अगर बजट के अंदर दे रहे हैं तो वहाँ स्पेस अच्छी हो ताकि आप वॉक करें या फिर कहीं पे कुछ भी करें तो आपको प्रॉब्लम ना हो। और हमने बता दूँ आपको जो बेड रखे हैं वो प्रॉपर किंग साइज़ बेड है, छोटे बेड नहीं होंगे यहाँ पर, तो आपके मतलब की चीज़ें सारी यहाँ पर रहेंगी। तो यहाँ पर सिर्फ आपने अपने जो है कपड़े लेकर आने हैं, बाकी सामान आपको यहाँ पर मिल जाएगा तकरीबन सारा का सारा। बड़ी सी खिड़की आपको अगेन यहाँ पर मिल जाती है। और यहाँ पे प्रोविज़न है कि अगर आपके पास विंडो एसी है तो वो भी आप इस खिड़की के अंदर फिट कर सकते हैं, उसके लिए प्रॉपर स्पेस यहाँ पर बनाई है। और दोस्तों कर्टन्स तक आप देख रहे हैं जो ये क्वालिटी प्रीमियम क्वालिटी के कर्टन्स है ये भी आपको यहाँ पर मिलते हैं इस घर के अंदर। तो सिंपली सिर्फ हमने अपने कपड़े लेके आने और कुछ भी नहीं लेके आना, और बर्तन लेके आने बस। ठीक यहाँ पर हमारा सेकंड वॉशरूम जो कि अगेन हमें अटैच मिलता है एक अच्छे पैटर्न के साथ, टाइल वर्क आपको यहाँ पूरा मिलने वाला। अगेन सेकंड वॉशरूम में भी आपको जो Gyser है वो हम लगा कर देंगे। और एक कंप्लीट घर जिसे कहते हैं एग्जैक्ट वो चीज़ हमें यहाँ पर मिल जाती है। तो ज़्यादा कुछ सोचने की ज़रूरत पड़ती ही नहीं है कि देखिए कई बार होता है कि हमने घर पे जाकर ये काम करना है, वो काम करना है, ये चीज़ लगानी है, वो लगानी है, तो वो सब यहाँ पर सोचने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो दोस्तों अभी वीडियो को पूरा देखिए क्योंकि अभी वीडियो ख़त्म नहीं हुई है। इसके बाद मैं आपको जो है यहाँ की कनेक्टिविटी वो सारी दिखा देता हूँ ताकि आपको आइडिया लग जाए कि आप कहाँ से कैसे और किस लोकेशन पे आपको जो है घर आपका अपना होने वाला है। यहाँ पर एक खूबसूरती जिसको निहारते हुए अब जब भी आएंगे आप खुद इसको देखते रहेंगे। तो दोस्तों यहाँ से हम चलते हैं सीधा अपनी रूफ की तरफ और यहाँ से हमारी सोसाइटी का व्यू और सोसाइटी के साथ ही हमारी हाईवे और ये आपका फ्लाईओवर है। तो आप यहाँ से समझ सकते हैं कि कितने कदमों पे आपकी फ्लाईओवर है या फिर बाहर का रास्ता है। तो आप जो है बिल्कुल हाईवे के ऊपर रह रहे हैं और यहाँ पर जो होता है अप्रिसिएशन भी बहुत अच्छी मिलती है हमें हाईवे के ऊपर। तो दोस्तों उम्मीद है वीडियो आपको आज की अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ एक लाइक कीजिए, दोस्तों शेयर कीजिए। आप नए हैं चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इस वादे के साथ हम फिर मिलेंगे एक और घर के साथ। तब तक के लिए इजाज़त लूँगा आपका दोस्त गुरबिंदर। सत श्री अकाल।